हेलो गाइज, मैं अंकुर आप सभी का स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। इस वीडियो में गाइज हम बात करेंगे करंट सभी Mainline और SME के बारे में। हम जानेंगे आज क्लोज होने वाले Gopal Snacks, Koura fine diamond और श्रीकर्णी के बारे में भी। इन तीनों के Allotment Chances क्या है, कितना Allotment का चांस है, लेटेस्ट ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या है, इनमें से लॉस के चांसेस किसी में है या नहीं, कितना गेन मिल सकता है। साथ में दूसरे IPO जैसे j g chemicals हो गया, RK Swamy हो गया, या जो upcoming ipo हैं उनके बारे में बात करने वाले हैं Mainline कैटेगरी के, और SME कैटेगरी के जो IPOs Open थे उनके बारे में बात करने वाले हैं। तो सभी IPO के बारे में बात करेंगे, latest grey market premium, latest updates और डिटेल्स। सो इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा ताकि आपको सारी जानकारी सही तरीके से समझ में आ सके। सो गाइस, इस वीडियो में सबसे पहले हम Gopal Snacks के बारे में जान लेते हैं। सो गाइस, IPO क्लोज हो चुका है। अब इसका Allotment डेट है ट्वेल्थ ऑफ मार्च को और फोर्टीन को लिस्टिंग डेट है। IPO का जो सब्सक्रिप्शन डेटा है वो हमने न्यूज चैनल पर शेयर कर दिया था, आपके सामने है। 9.5% टोटल सब्सक्राइब हुआ है। क्यूआईबी ने 18.42 टाइम कर दिया है, जिसमें करीब 2381.52 करोड़ रुपीस डाला है। एचएनआई ने 10 टाइम, जिसमें 969.45 करोड़ डाला है। एचएनआई के दो कैटेगरी होते हैं, 10 लाख से ऊपर कैटेगरी 10.72 और 2 लाख टू 10 लाख कैटेगरी होती है जिसको स्मॉल एचएनआई बोलते हैं, 8.13 टाइम सब्सक्राइब हुआ है। रिटेलर्स ने 4.23 टाइम सब्सक्राइब कर दिया है, जिसमें करीब 956.04 करोड़ रुपीस डाला गया है। एम्प्लॉय की बात करें तो 7.28 टाइम सब्सक्रिप्शन हुआ है, जिसमें करीब 28.15 करोड़ डाला गया है। टोटल 9.5 टाइम सब्सक्राइब हुआ है, 4335.16 करोड़ रुपीस डाला गया है टोटल IPO में। ठीक है, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं क्यूआईबीज नाराज दिखे इस IPO से। तो अभी फिलहाल जो सिनेरियो है वो छोटी मोटी लिस्टिंग गेन का या कॉस्ट टू कॉस्ट निकलने का लग रहा है। फिलहाल लॉस के चांसेस नहीं दिख रहे हैं गोपाल में, लेकिन मार्केट सेंटीमेंट्स अगर जो नेगेटिव रहता है लिस्टिंग के टाइम में तो फिर ऐसा हो भी सकता है। तो इसके लिए गाइस आपको Listing Day Strategy वीडियो में हम सब कुछ बताते ही हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना, एक दिन पहले आपको मिल जाने वाला है। फिलहाल यहाँ पे Allotment के चांसेस की बात करें तो 4 में से किसी एक को मिलना है गोपाल IPO। आप में से कितने लोगों ने लगाया है कमेंट करके बताना जरूर। और आपको बता दूं कि इस वाले चैनल को जरूर फॉलो कर लेना, आपको यहाँ पे सब्सक्रिप्शन डेटा, मार्केट की इंपॉर्टेंट न्यूज़, IPO की न्यूज़, हर एक चीज़ मिल जाती है। डिस्क्रिप्शन में नंबर 2 पे सबसे ऊपर ही आपको इसका लिंक मिल जाएगा, न्यूज़ चैनल के नाम से है। और नंबर 1 पे ये चैनल जहाँ पे देख लो आज के दिन आपने क्या मिस किया, प्रॉपर सपोर्ट गाइडेंस के साथ करीब 250-60 पॉइंट गेन का bank Nifty level. Last week का देखो यहाँ पे करीब 60 पॉइंट का छोटा लेवल, लेकिन 540 पॉइंट का उसके एक दिन पहले का, और उसके पहले के आप देख लो। तो रेगुलरली आपको यहाँ पे मिल जाते हैं Nifty, bank Nifty, stock option, intraday, swing level, इस तरह से proper support, guidance, chart level और बहुत सारी चीजें। तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक नंबर 1 पे है, नंबर 2 पे न्यूज चैनल का, नंबर 3 पे Instagram का लिंक है। ठीक है, ज्वाइन जरूर कर लेना। आगे बढ़ते हैं गाइस, और दूसरे IPO के बारे में जानने से पहले आपको मैं गोपाल का ग्रे मार्केट में बता देता हूं। तो करंट में जो GMP है गोपाल का, वो हमें फर्स्ट से दिखा कि सब्सक्रिप्शन अच्छा नहीं हुआ ना, पहले 15 रुपए तक देखने को मिल रहा था दोपहर में जब मैंने वीडियो डाली थी, आपने I hope देखी होगी फाइनल डिसीजन वीडियो और सेफ डिसीजन लिया होगा। और अभी 10 से 12 रुपए की डिमांड बची है, जिसके हिसाब से अराउंड 3% अगेन होता है अप्रॉक्सीमेटली। जो अगला IPO का RK Swamy, RK Swamy और भारत हाईवे इंफ्रा का लिस्टिंग है। तो Listing Day Strategy वीडियो हमने डाल दी है ऑलरेडी चैनल के ऊपर, आप जाके देख सकते हो या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और वीडियो के एंड में आपको मिल जाने वाला है कार्ड भी, तो जरूर जाके देखना। फिलहाल आरके का जो GMP है वो नेगेटिव हो चुका है, दो तीन रुपए नेगेटिव देखने को मिल रहा है। एंड गाइस बात करें Bharat highways की तो यहाँ पे एक रुपए डेढ़ रुपए का GMP निकलता हुआ दिख रहा है। इसकी लिस्टिंग है ट्वेल्थ को, ठीक है, ध्यान देना आपको। JG Chemicals की बात करें तो आज के दिन इसका Allotment आना है। Allotment का अभी तक कुछ भी अता पता नहीं है, इसके ऊपर हमने एक छोटी सी वीडियो भी बना दी है कि Allotment कहाँ आएगा, कैसे आएगा, कहाँ चेक करना है, ठीक है। एक बार थंबनेल इसका भी लगा दे रहा हूँ मैं, डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक साथ में वीडियो कैन में मिल जाएगा, जरूर जाके देखना, उसमें सब कुछ क्लियर हो जाने वाला है। फिलहाल जो GMP है जेजी का वो हमें पच्चीस से तीस रुपए के आसपास निकलता दिख रहा है। अब जो अगला IPO है हमारी लिस्ट में वो है पॉपुलर व्हीकल सर्विसेज। इसका हमने डिटेल रिव्यू कर दिया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाके देख सकते हो। यहाँ पे थंबनेल भी लगा दिया हमने, ठीक है। IPO ट्वेल्थ को Open होगा, फोर्टीन को क्लोज होने वाला है। जो GMP है मार्केट के प्रेशर में इसका भी GMP गिरा है। करंट में जो GMP है इसका वो हमें पच्चीस छब्बीस रुपए के आसपास निकलता दिख रहा है, कहीं कहीं थोड़ी सी डिमांड ज्यादा भी है, तो इसके हिसाब से अराउंड नौ दस परसेंट अगेन अप्रॉक्सीमेटली होता है। Crystal integrated main line IPO है, ये IPO Open होगा फोर्टीन ऑफ मार्च को, यानी अपकमिंग के लिस्ट में ही है, और क्लोज होगा एटीन को। नाइनटीन को Allotment, ट्वेंटी वन को इसकी listing date. Standard face value पे सात सौ पंद्रह रुपए का IPO है। साइज जो है वो तीन सौ करोड़ का लगभग रखा गया है। फिलहाल इस IPO में पच्चीस से तीस रुपए का GMP निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से चार साढ़े चार परसेंट गेन अप्रॉक्सीमेटली होता है। तो यहाँ पे Mainline IPO हो जाते हैं खत्म। अब स्टार्ट होंगे SME कैटेगरी के। तो SME कैटेगरी में पहला shree karni fabcom जो कि आज के दिन ही क्लोज हुआ है, ठीक है। इसका Allotment आना है ट्वेल्थ ऑफ मार्च को और फोर्टीन को लिस्टिंग है। बात करें सब्सक्रिप्शन डेटा की तो 296.5 टाइम सब्सक्राइब हुआ है। रिटेल से 330 टाइम सब्सक्राइब कर दिया है, एचएनआई ने 461, क्यूआईबीज ने 112 टाइम सब्सक्राइब कर दिया है। जितना पैसा डाला गया वो इधर लिखा हुआ है, आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। गाइस इस IPO में Allotment Chances की बात करें तो 330 में से किसी एक को मिलना है रिटेलर्स कैटेगरी में। तो आपने कितना लगाया है श्रीकर्णी में बताना जरूर, ठीक है। जो अगला IPO है वह Koura fine diamond IPO का जो डेट है पिछले IPO की तरह सेम ही है, आप देख सकते हो यहाँ पे। जो सब्सक्रिप्शन डेटा का इस कोरा फाइन का वो आपके सामने है, 733.08 टाइम सब्सक्राइब हुआ है। टोटल रिटेलर्स ने 1083.98 टाइम, एचएनआई ने 373.81 टाइम कर दिया है। इस IPO का SME कैटेगरी में रिकॉर्ड भी सेट हुआ है, टॉप थ्री मोस्ट सब्सक्राइब IPO 2024 का बन चुका है। सबसे ज्यादा सब्सक्राइब होने वाले तीन IPO में इसका तीसरा नंबर है, ठीक है, कोरा फाइन का। तो आपने इसमें अप्लाई किया है नहीं किया है कमेंट करके बताना जरूर। गाइस इस IPO का Allotment Chances की बात करें तो करीब एक हज़ार बयासी के आसपास का आएगा निकल डेटा। कुछ IPO के एप्लीकेशन कैंसिल भी होंगे, ठीक है, तो एक हज़ार बयासी में से किसी एक को मिलना है। अब यहाँ पे अगर जो कोरा के ग्रे मार्केट की बात करें करंट में तो करीब सत्तर इकहत्तर रुपए निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से एक सौ उनतीस तीस परसेंट अगेन होता है। यहीं पे अगर जो श्रीकर्णी की बात करें तो दो सौ बावन रुपए से दो सौ पचपन छप्पन रुपए के आसपास निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से अराउंड एक सौ बारह तेरह परसेंट अगेन होता है। गाइस जो अगला IPO है वह है सोना मशीनरी। सोना मशीनरी का सब्सक्रिप्शन क्लोज हो चुका है, Allotment आ चुका है, I hope आपने चेक कर लिया होगा। अब इसका जो GMP है वो 97 टू 99 हंड्रेड रुपीस के आसपास निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से अराउंड 68 69% गेन होता है। पुणे स्टॉक की बात करें तो ट्वेल्थ ऑफ मार्च क्लोज होगा। कोशिश करूंगा इसका आज या फिर कल के दिन आपको फाइनल डिसीजन में मैं एक रिव्यू दे पाऊँ, काफी लोग इसका पूछ रहे थे, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, मैं इसका आपको बिल्कुल गाइड कर दूंगा। फिलहाल इस IPO का जो GMP है वो हमें अराउंड हंड्रेड रुपीज के आसपास निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से करीब 120% के आसपास अगेन होता है। प्रथम ईपीसी गाइस इलेवंथ को Open हुआ था, थर्टीन को क्लोज होगा, 12.79 टाइम सब्सक्राइब हुआ है। करंट में जो GMP है इसका वो हमें 88 टू 90 रुपीस के आसपास निकलता दिख रहा है। यहाँ पे गाइस जो एक्टिव आईपीओ थे SME के वो मैंने आपको बता दिए हैं, जो अपकमिंग के लिस्ट वाले आईपीओ हैं, अगर जो आपको उनके लिस्ट चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में से पूछ सकते हो, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती, इसलिए upcoming IPO मैंने SME के शामिल नहीं किए हैं। सो गाइस I hope आपको दी हुई डिटेल्स पसंद आई होगी। अगर जो आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर दिखाना, साथ में कमेंट करके बताना आपने इनमें से किस आईपीओ अप्लाई किया है। मिलते हैं अगली वीडियो में, करते हुए thanks for watching guys, please tell this and bye bye for now.